गाइस जब कहना हो कि पतला कर दो, पतला कर दो तो डाइल्यूटेड, डाइल्यूटेड पतला कर दो, कोई चीज गाढ़ा है उसको पतला करने के लिए डाइल्यूटेड, पतला कर दो। जब कहना हो कि गांठ लगा दो तो नोटेड, गांठ लगा दो नोटेड। गूंथ लो, गूंथ लो के लिए नीडेड, नीडेड। छील लो के लिए पील इट, छील लो पील इट. घिस दो या कद्दूकस कर दो, घिस दो या कद्दूकस कर दो, जैसे भी आप समझ सको। जैसे कोई चीज आप छिल्ली से घिसते हो ना तो उसके लिए ग्रेट इट, ग्रेट इट। पीस लो के लिए ग्राइंड इट, पीस लो ग्राइंड इट। मसल दो मैश इट, मसल दो मैश इट। ले लो के लिए टेक इट, ले लो टेक इट। दे दो गिव इट, दे दो गिव इट। रख दो, रख दो कीप इट, रख दो कीप इट। लगा दो, इसको आप दो तरीके से बोल सकते हो। मलहम लगाने के लिए अप्लाई का प्रयोग करोगे और पर्दे लगाने के लिए पुट का प्रयोग करोगे। Put the curtains, apply the Vicks. वो जब विक्स को मला जाता है तो रब द विक्स बोला जाता है, क्योंकि मल दो, ओके, रब द विक्स। डाल दो की कंडीशन में पुट का प्रयोग कर सकते हो और पोर का प्रयोग कर सकते हो। तरल पदार्थ डालने के लिए पोर का प्रयोग करोगे और जो ऐसा कोई सॉलिड थिंग्स है तो उसके लिए आप जैसे बोलते हैं ना कि put it into my pocket, मतलब मेरी जेब में डाल दो। छोड़ दो के लिए भी आप दो तरीके से बोलोगे, एक स्थान से दूसरे स्थान पर छोड़ने के लिए ड्रॉप का प्रयोग करते हैं और ऐसा मेरा हाथ छोड़ दो तो लीव माई हैंड, तो ऐसा नॉर्मल किसी चीज को छोड़ने के लिए वहां पर लीव का प्रयोग करते हैं। उठाने के लिए भी आप दो तरीके से यूज करोगे, भारी वजन उठाने के लिए लिफ्ट और लाइट वेट के लिए पिक इट अप, ओके। इकट्ठा करो में भी आप दो तरीके से बोलोगे, जैसे अननोन जगह से कोई चीज आकर इकट्ठा हो वहां पर गैदर का प्रयोग करते हैं, और कहीं पर आप पर्टिकुलर स्थान से लेकर इकट्ठा किया जाए तो वहां पर आप कलेक्ट का प्रयोग करते हो। क्योंकि जैसे आप बोलते हैं ना कि कलेक्ट द फॉर्म, प्रपत्र इकट्ठा कर लो, और जैसे मैनी पीपल गैदर्ड देयर, वहां पर कई लोग इकट्ठा हुए थे, तो वो अननोन जगह से कई जगह से एक स्थान पर आए थे, तो वहां पर गैदर का प्रयोग करेंगे। छान लो में भी आप दो तरीके से बोलोगे, तरल पदार्थ छानने के लिए स्ट्रेन वर्ड का यूज करोगे, स्ट्रेन इट, इसे छान लो, और सूखे पदार्थ छानने के लिए सिफ्ट का प्रयोग करोगे, सिफ्ट इट। खींचो के लिए पुल इट, खींचो पुल इट, धकेलो पुश इट, धकेलो पुश इट। बनाओ, बनाओ के लिए मेक इट, और चूंकि बनाओ के लिए आप कई तरीके से डिफरेंट डिफरेंट वे में यूज कर सकते हो एज पर द सिचुएशन। जैसे बोलते हो आपकी घर बनाओ तो बिल्ड द हाउस, घर बनाओ तो बिल्ड का यूज हो गया। और बोलते हैं कि what did you cook for breakfast, मतलब जो आपने नाश्ते में क्या बनाया, तो उसके लिए बनाने में पकाने में वो एसेंस बनाने में आप कई तरीके से यूज कर सकते हो। लाओ के लिए ब्रिंग इट, लाओ ब्रिंग इट हियर, यहाँ लाओ ब्रिंग इट हियर।
घसीटो के लिए ड्रैग इट, घसीटो ड्रैग इट. भिगो दो के लिए सोक इट, भिगो दो सोक इट. गीला कर दो get it wet, get it wet, गीला कर दो। और नम कर दो तो डैम्प इट, डैम्प इट. धो लो के लिए वॉश इट, धो लो वॉश इट. खंगाल लो, खंगाल लो के लिए रिंस इट. निचोड़ दो के लिए स्क्वीज इट, निचोड़ दो स्क्वीज इट. मोड़ दो के लिए फोल्ड इट, मोड़ दो फोल्ड इट. और झुकाओ के लिए बेंड इट, झुकाओ बेंड इट. ढक्कन लगा दो, ढक्कन लगा दो लिड इट, ढक्कन लगा दो लिड इट. ढक दो कवर इट, ढक दो कवर इट. बंद कर दो के लिए शट इट, क्लोज इट भी यूज कर सकते हो एज पर द सिचुएशन. जैसे दरवाजा बंद करते हैं तो शट द डोर, ओके। और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को बंद करते हैं आप तो वहाँ पर भी शट का प्रयोग करते हैं। और जैसे अपनी आंखें बंद कर लो तो वहाँ पर क्लोज का यूज करेंगे, क्लोज योर आईज, अपनी आंखें बंद कर लो। खोल दो के लिए ओपन इट, खोल दो ओपन इट. मल दो के लिए क्या यूज करोगे? रब इट, मल दो रब इट. काट दो कट इट. और दांत से काटने के लिए बाइट का प्रयोग, और डंक से काटने के लिए स्टिंग का प्रयोग। मिटा दो डिलीट इट, मिटा दो delete it from electronic devices, okay. Electronic devices में से हटाया जाए तो वहां पर डिलीट का प्रयोग करेंगे। फैला दो या बिछा दो तो स्प्रीड इट, स्प्रीड इट. सिल दो स्टिच इट, स्टिच इट, सिल दो स्टिच इट. थूक दो स्पिट इट, स्पिट इट थूक दो। चबा लो चू इट, चबा लो चू इट. गटक लो सॉलो इट, गटक लो सॉलो इट. चूस लो सक इट, और चाट लो लिक इट, और घूंट लगा लो सिप इट, और चख लो के लिए टेस्ट इट. उबाल लो के लिए बॉयल इट, भून लो के लिए रोस्ट इट, तल लो के लिए फ्राई इट, तल लो फ्राई इट. परोस दो के लिए सर्व इट, परोस दो सर्व इट. बदल दो चेंज इट, बदल दो चेंज इट. बांट दो के लिए डिस्ट्रीब्यूट इट, डिस्ट्रीब्यूट इट बांट दो। गिन लो के लिए काउंट इट, गिन लो काउंट इट. माप लो के लिए मेजर इट, माप लो मेजर इट. पहन लो वेयर इट, पहन लो वेयर इट. पुट ऑन भी यूज कर सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। सहन कर लो बेयर इट, सहन कर लो बेयर इट. और बर्दाश्त कर लो टॉलरेट इट, बर्दाश्त कर लो टॉलरेट इट. तोड़ दो, तोड़ दो को भी आप अलग-अलग तरीके से बोल सकते हो एज पर द सिचुएशन. फूल तोड़ने के लिए प्लक इट, और किसी लाठी तोड़ दो आप ऐसा तो ब्रेक इट. पकड़ लो के लिए भी आप कई तरीके से यूज कर सकते हो। अपनी पोजीशन बनाकर भाग दौड़ कर कोई चीज पकड़ें तो वहां पर कैच का यूज करेंगे। स्थिर जगह खड़े होकर किसी चीज को ऐसे पकड़ें तो वहां पर होल्ड का यूज करेंगे। फूंक दो के लिए ब्लो इट, फूंक दो ब्लो इट. झाड़ू लगा दो स्वीप इट, स्वीप इट, झाड़ू लगा दो।
पोंछ दो, वाइप इट, पोंछ दो, वाइप इट। हिलाओ, शेक इट। और चलाओ, चलाओ मीन्स हिलाओ, वही सब्जी को हिलाने के लिए स्टेयर का यूज करेंगे, ओके। पिघला दो, पिघला दो के लिए मेल्ट इट, पिघला दो, मेल्ट इट। सामना करो के लिए फेस इट, सामना करो, फेस इट। व्यवस्था करो, व्यवस्था करो के लिए अरेंज इट, व्यवस्था करो, अरेंज इट। कस दो के लिए स्क्रू इट, कस दो, स्क्रू इट। और ठोक दो, हैमर इट, ठोक दो, हैमर इट। चिपका दो, चिपका दो के लिए स्टिक इट, स्टिक इट, चिपका दो। गरारे कर लो, गर्गल इट, गर्गल इट, गरारे कर लो। लटका दो के लिए हैंग इट, लटका दो, हैंग इट, या टांग दो, वही वही सेंस में, ओके, हैंग इट। स्वीकार कर लो, एक्सेप्ट इट, एक्सेप्ट इट, स्वीकार कर लो। भगा दो के लिए chase it, chase it, chase the crow, कौवा भगा दो। पीछा करो, फॉलो इट, पीछा करो, फॉलो इट। दबाओ के लिए प्रेस इट, प्रेस इट, दबाओ। खोद दो के लिए डिग इट, खोद दो, डिग इट. और गाड़ दो या दफना दो, बरी इट, गाड़ दो या दफना दो, बरी इट. फोड़ दो के लिए बर्स्ट इट. तो गाइज ये थी आज की वीडियो। ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अभी तक इस वीडियो में बने रहने के लिए दिल से शुक्रिया। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।